इस तरह से आपका अपोनेंट इस तरह पकड़ ले तो उसके बाद करना क्या है, इसी तरह लॉक कर देना है, ठीक है। अगर आप शुरू से ऑनलाइन karate ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो इस नंबर पर व्हाट्सअप करें। शुरू से आपको सीखने के लिए मिलेगा पार्ट बाय पार्ट, स्टार्टिंग से आप किस तरह ट्रेनिंग करेंगे ये सब कुछ बताया जाएगा। Hello friends, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम है शहाबुद्दीन। दोस्तों आज के इस वीडियो में इस मजबूत पकड़ से निकलने के लिए सिखाऊंगा। अगर इस तरह से पकड़ ले पूरा पावर से आपका अपोनेंट आपको नहीं छोड़े, उस समय आप अपना self defense कैसे करेंगे, इस मजबूत पकड़ से कैसे निकलेंगे। अगर आप इसी तरह नॉर्मल तरह से अगर आप निकलने का कोशिश करेंगे तो आप नहीं निकल पाएंगे, क्योंकि आपके अपोनेंट को भी तो ताकत है। देखिए मैं इसी तरह निकलने का कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। फिंगर से इस तरह लॉक कर दिया गया है। आपको भी अगर इसी तरह पकड़ता है उस समय आप क्या करेंगे, इस वीडियो में आपको इस वीडियो में आपको थ्री टेक्निक्स बताऊंगा। न्यू लेटेस्ट टेक्निक होने वाला है, तो वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहें, बीच में इसकी बिल्कुल ना करें, नहीं तो आपसे बहुत सारा इन्फॉर्मेशन मिस हो सकता है। तो ध्यान से देखिए, सीखिए, उसके बाद घर पर प्रैक्टिस कीजिए। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो जल्दी से लाइक कीजिए, नहीं तो आपसे पहले कोई और कर देगा। चलिए शुरू करते हैं। इस मजबूत पकड़ का पहला टेक्निक आपको बता रहा हूँ। पहले मैं आपको फास्ट करके दिखाऊंगा कैसा दिखता है, उसके बाद स्टेप बाय स्टेप करके दिखाऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, दिखाते हैं। अगर इस तरह से आपका अपोनेंट इस तरह पकड़ ले तो उसके बाद करना क्या है, इसी तरह लॉक कर देना है, ठीक है। ये पंजा को नीचे झुकाना है, उसके बाद वो बेबस हो जाएगा। उसके बाद फेस पंच अटैक करें। चलिए अब मैं आपको इसी टेक्निक को स्लो करके दिखाऊंगा ताकि आप भी समझ सकें। अगर आपका अपोनेंट इस तरह पकड़े तो आपको करना क्या है, इस तरह निकलने का कोशिश आपको नहीं करना है उस समय। सबसे पहले आपको अपने इस हैंड से उनके हैंड को इस तरह ऊपर करें। उसके बाद दूसरे हैंड से अगर आप इस साइड फेंकना चाहते हैं तो इस साइड वाला जो हैंड है आपका, लेफ्ट वाला अपोनेंट का और आपका, आप अपने हैंड से इस तरह उनके हैंड को दबाएं पूरा पावर से, ठीक है। दबाते हुए राउंड करें बॉडी को, देखिए ऑटोमेटिक वो नीचे जाएगा। उसके बाद यहाँ पर पकड़ें, झुका दें, ठीक है। आपका अपोनेंट बेबस हो जाएगा और आप अपना self defense कर पाएंगे बहुत ही आसान तरीके से। अब मैं आपको इस मजबूत पकड़ से निकलने के लिए दूसरा टेक्निक बताऊंगा। पहले फास्ट करके दिखाऊंगा, उसके बाद स्लो, ताकि आप भी सीख सकें। देखिए ध्यान से, अगर आपका अपोनेंट इस तरह पकड़ ले पावर से, नहीं छोड़े, तो उस समय आप क्या करेंगे। अगर आपको लगता है कि अपोनेंट को आप उठाकर फेंक सकते हैं तो आप उनको डायरेक्ट उठा करके फेंक दें। अगर बहुत ज़्यादा वेट रहे तो जो टेक्निक आपको बताया, फर्स्ट टेक्निक जो आपको बताया, उसी टेक्निक का आपको इस्तेमाल करना है। और अभी जो मैं तीसरा टेक्निक बताऊंगा वो टेक्निक का इस्तेमाल करना है। लेकिन अगर आपको लगता है कि आप अच्छे से फेंक सकते हैं तो फिर फेंक दीजिए, कमर टूटे चाहे कुछ भी हो। तो करना क्या है, देखिए फास्ट करके दिखा रहा हूँ। जैसे ही आपका अपोनेंट इस तरह पकड़ ले पावर से, तुरंत आपको इस तरह पकड़ना है। उसके बाद ये फास्ट करना है आपको, ठीक है, इतना भी प्यार से नहीं। यहाँ पर थोड़ा सा सावधानी का भी ध्यान रखा गया है। लेकिन जब आप अपोनेंट को फेंकेंगे, पकड़ेंगे, पूरा पावर से फेंक दीजिए, उनके साथ नीचे भी नहीं आइए, डायरेक्ट फेंक दीजिए। उसके बाद फेस पंच अटैक कीजिए। अब मैं आपको इस मजबूत पकड़ से निकलने के लिए दूसरा टेक्निक जो बताऊंगा, स्लो करके दिखाऊंगा। देखिए, अगर इस तरह पकड़ ले आपका अपोनेंट पूरा पावर से, तो करना क्या है, चाहे तो आप इस साइड भी फेंक सकते हैं, मन हो तो इस साइड भी फेंक सकते हैं। ये आप पे डिपेंड करता है कि ज़्यादा बेहतर आपको किस साइड फेंकना पसंद है। तो हमें इस साइड फेंकना ज़्यादा बेहतर लग रहा है, तो इस साइड से अपने हैंड को लेके जाइए और उनके गला को पकड़िए, ठीक है। गला को पकड़ने के बाद डायरेक्ट आप इस तरह उठाकर, ये स्लो करके दिखाया आपको, ठीक है। उसके बाद पावरफुल अटैक कीजिए फेस पंच। इस साइड से भी आप फेंक सकते हैं, इस साइड से भी। ज़रूरी नहीं है कि आप एक ही साइड से प्रैक्टिस कीजिए, दोनों साइड से प्रैक्टिस कीजिए। मान लीजिए कि इस साइड जगह है और इस साइड लोग हैं, जगह नहीं है फेंकने के लिए, और अपोनेंट पकड़ लिया आपको, तो आप दोनों हैंड से प्रैक्टिस करके रहेंगे तो ये बेहतर होगा। देखिए, पकड़िए, जैसे ही आपको इस तरह पकड़ा, तुरंत करना क्या है, इस तरह लेके जाएं अपने हैंड को, उसके बाद पूरा पावरफुल आप इस तरह फेंकें। देखिए, इस मजबूत पकड़ से निकलने के लिए अब मैं आपको तीसरा टेक्निक बताऊंगा, पहले फास्ट उसके बाद स्लो। जैसे ही आपको इस तरह से पकड़ ले तो करना क्या है आपको, देखिए, खे खे खे, इसी तरह आपको अटैक करना है। अब मैं आपको इसी टेक्निक को स्लो करके दिखाऊंगा ताकि आप अच्छे से सीख सकें। आपको पावरफुल अटैक करना है हीजी से, इसको हीजी कहते हैं, ठीक। तो अगर आपका अपोनेंट इस तरह पकड़ ले पावर से, तो करना क्या है आपको, दो टेक्निक तो आपको पहले ही बता चुका, अब ये तीसरा टेक्निक है।
आपके अपोनेंट का जो फिंगर है, ये एक फिंगर को लेकर इस तरह मोड़ दीजिए, ठीक है, इस तरह पकड़ लीजिए। उसके बाद लेग को उनके पीछे लेके जाइए और कोहनी से पूरा पावरफुल अटैक कीजिए यहाँ, ठीक है। जैसे ही अटैक करेंगे वो पीछे जाएगा, चोट लगेगा, ये सब उनको कुछ पता नहीं रहेगा। पहले आप अटैक कीजिए अचानक से, उसके बाद ये आया कमर पे, उसके बाद ये हैंड छोड़ देगा फिंगर जब आप इस तरह मोड़ेंगे तो। उसके बाद पावरफुल अटैक करना है इस जगह पर, ठीक है, या तो फिर आप इस तरह से छोड़ दीजिए। उसके बाद पावरफुल अटैक कीजिए फेस पर, पेट पर, जहाँ भी आप अटैक करना चाहते हैं वहाँ आप अटैक कीजिए, आपका मन है। दोस्तों ये तीनों टेक्निक में से कौन सा टेक्निक आपको सबसे अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगला वीडियो आप कौन सा टॉपिक पर चाहते हैं ये भी कमेंट करके बताएं। अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कीजिए। इसी तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।